हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iOS 18 का बेटा 4 इसको Re-Release किया एप्पल ने, फिर से रिलीज किया है। ऐसा क्यों है, आइए इस वीडियो में हम चेकआउट करते हैं। इसको हम बेटा 4 बोल दीजिए, आप बेटा 4 का Re-Release बोल दीजिए या बेटा 4.5 बोल दीजिए, ये सब एक ही बात है। बेटा 4 को Re-Release किया है एप्पल ने, तो यहाँ पे जो अपडेट का साइज है वो काफी छोटा है। आप यहाँ पे देखेंगे तो वन पॉइंट थ्री जीबी के आसपास का बेटा 4 आया था। बेटा 4 Re-Release जो है ये तकरीबन ढाई सौ एमबी के आसपास का है, two sixty four M B to be precise. और ये मेरे 15 प्रो मैक्स पे आया है। आप किस अपडेट से आ रहे हो वो भी डिपेंड करता है अपडेट का साइज जो है डिटरमिन करने के लिए। यहाँ पे ये डेवलपर बेटा है, पब्लिक बेटा अभी तक आया नहीं है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। पब्लिक बेटा जो है आप नेक्स्ट वीक मंडे को एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए पब्लिक बेटा आया नहीं है, इस वाले फोन पे मेरे वही चल रहा है। तो मेरा 15 प्रो मैक्स जो है वो डेवलपर बेटा 4 Re-Release पे मैं अपडेट कर चुका हूँ। अब यहाँ पे अपडेट से पहले 18.0 ही था, क्योंकि बेटा 1 2 3 4 में build number चेंज होता है, पर iOS version same रहने वाला है। अवेलेबल फ्री स्पेस अपडेट करने से पहले थी 577.74 जीबी की। अपडेट के पहले का जो build number था उसके एंड में जे था, अभी आगे क्या है वो चेकआउट करते हैं। अपडेट के पहले का जो मोडेम फर्मवेयर था उसका नंबर था 2.15.01। अपडेट के बाद यहाँ पे अगेन iOS version 18.0 ही रहने वाला है, लेकिन build number चेंज होगा, क्या है वो देखते हैं। अवेलेबल फ्री स्पेस बढ़ गई है, यहाँ पे 578.14 जीबी हो गई, जो कि बहुत अच्छी बात है। और इसके बाद अगर हम यहाँ पे build number देखेंगे तो यहाँ पे के आ गया है, जो कि जे के बाद आता है। तो ये कुछ ट्रेंड में देख रहा हूँ, यहाँ पे एप्पल के मूव बैक कर रहा है। हो सकता है कि जो जे वाला अपडेट था वो इतना स्टेबल नहीं था, इसलिए के वाला अपडेट एप्पल ने निकाला है। और सेम आपको पब्लिक बेटा पे भी देखने मिलेगा, क्योंकि पब्लिक बेटा अभी तक आया नहीं है और ये वाला build number के साथ पब्लिक बेटा 2 जो है हमको देखने मिलेगा नेक्स्ट वीक। मोडेम फर्मवेयर के अंदर यहाँ पे कोई चेंज नहीं आया है इस वाले अपडेट में। अब इस वाले अपडेट में क्या कुछ नया है वो बता देता हूं मैं यहाँ पे आपको। तो यहाँ पे चलते हैं हम सेटिंग के अंदर, सेटिंग्स में हम चले जाते हैं वॉलपेपर में और यहाँ पे ऐड न्यू वॉलपेपर करते हैं। अब यहाँ पे वॉलपेपर चेक करते हैं, तो यहाँ पे वॉलपेपर जो देख रहे हैं हम, यहाँ पे हमको iPhone 15 प्रो, प्रो मैक्स के जो वॉलपेपर्स आते थे वो वाले कहीं भी नजर नहीं आ रहे, क्योंकि इस अपडेट से उस वाले वॉलपेपर को एप्पल ने रिमूव कर दिया है। वापस आ जाना चाहिए आगे जाके, क्योंकि बेटा 4 जो पिछला वाला था उसके अंदर था, लेकिन बेटा 4 Re-Release के अंदर से वो वाले वॉलपेपर जो है वो गायब हो गए, लेकिन प्राइड वाले अभी भी है। बाकी ये जो iOS 18 के वॉलपेपर्स है ये आप इस्तेमाल कर सकते हो, बट अभी जो 14 प्रो, प्रो मैक्स के जो ऑफिशियल वॉलपेपर्स थे, जो ओरिजिनल वॉलपेपर्स थे, वो यहाँ से एप्पल ने गायब कर दिया है इस वाले अपडेट में। तो ये यहाँ पे एक चेंज आया है। फ्लैश लाइट का जो नया एनिमेशन है जो कि 15 प्रो और प्रो मैक्स पे हमको देखने मिलता था, और इसके बाद जो है आप इसको वाइड बीम कर सकते थे, नैरो बीम कर सकते थे, ब्राइटनेस तरीके से कम ज्यादा कर सकते थे। तो ये चीज जो है सिर्फ 15 प्रो, प्रो मैक्स पे थी, लेकिन अभी 15 और 15 प्लस के लिए भी ये अपडेट जो है वो आ चुका है। तो आपके पास अगर iPhone 15 है या 15 प्लस है तो आपके लिए गुड न्यूज, लेकिन उससे कोई पुराना iPhone है तो उस पर ये फिलहाल काम नहीं कर रहा है, लेकिन डायनामिक आइलैंड वाले आईफोन्स पे काम कर रहा है। तो 15, 15 प्लस पे आ रहा है, उससे पुराने में नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये नहीं कि 14 प्रो, प्रो मैक्स पे नहीं आएगा, 14 प्रो, प्रो मैक्स पे आएगा, क्योंकि इनमें डायनामिक आइलैंड है, तो इनमें भी आप ये वाली चीज जो है देख रहे हैं और देख सकते हैं। लेकिन जिनमें डायनामिक आइलैंड नहीं है उन पे अभी फिलहाल ये चीज एप्पल ने दिया नहीं है। ब्लूटूथ का एक बटन मैंने आपको बताया था जो कि कंट्रोल सेंटर के अंदर एप्पल ने यहाँ पे ऐड किया है। ये ब्लूटूथ टॉगल ऑफ करने के लिए है, क्योंकि यहाँ से हम ब्लूटूथ को ऑफ करते हैं तो ब्लूटूथ जस्ट जो है यहाँ पे डिस्कनेक्ट होता है, लेकिन ब्लूटूथ ऑफ नहीं होता। देखिए यहाँ पे नॉट कनेक्टेड दिखा रहा है, नॉट कनेक्टेड मतलब सिर्फ जो डिवाइस से कनेक्ट था, जैसे एप्पल वॉच वगैरह से, तो वो डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो इसको ऑफ करने की बहुत लोगों की डिमांड थी कि हम ऑफ करना चाहते हैं कंप्लीटली, तो उसका बटन यहाँ पे ऐड तो एप्पल ने कर दिया, लेकिन ये काम नहीं कर रहा है। और ये सेम बटन जो है आपको यहाँ पे लॉक स्क्रीन में भी देखने मिलेगा, यहाँ पे आप उसको ऐड कर पाएंगे। अभी फिलहाल मैंने इसे यूट्यूब का लगा के रखा है, लेकिन वहां पे भी वो काम नहीं कर रहा, जब आएगा तो मैं आपको बताऊंगा। iOS 17.6 के अंदर जो लिक्विड डिटेक्टेड वार्निंग है वो यहाँ पे अब आपको iOS 18 के अंदर भी देखने मिलेगी। पहले बाहर शूट कर रहा था, थोड़ा सा पानी यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट में चला गया था और हमने माइक भी लगाया हुआ था DJI का हमारा वायरलेस वाला, तो यहाँ पे वो USB टाइप सी पोर्ट से कनेक्ट होता है, तो यहाँ पे वो माइक सही से काम नहीं करता। उसके बाद मैंने माइक निकाला तो यहाँ पे ये वार्निंग आ गई, liquid detected disconnect cable from charger and iPhone, unplug the charger and allow all accessories to dry, this may take several hours. तो यानी कि यहाँ पे आप अगर चार्जर लगा के रखे उसको निकाल दो और सब कुछ ड्राई होने दीजिए, इसको भी ड्राई होने दीजिए, चार्जिंग केबल को ड्राई होने दीजिए, आपकी कोई एक्सेसरी है वो ड्राई होने दीजिए, और फिर काफी घंटों के बाद जब वो ड्राई हो जाएगा पूरी तरीके से उसको इस्तेमाल कीजिए। लेकिन मैंने यहाँ पे फूंक मारी, जोर से ब्लो किया एयर अपने माउथ से और वो पानी बाहर निकल गया और मेरा काम हो गया। तो इतनी कोई डरने की बात नहीं, बस एक वार्निंग है। तो यहाँ पे एप्पल ने न्यू लेके आया है, इस तरीके से आपको देखने मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों वो सारी चीजें यहाँ पे मौजूद है जो कि मैंने iOS 18 beta 4 के अंदर बताया था, जैसे Apple Intelligence coming soon, RCS messaging जो है बहुत सारे कंट्रीज में, लेकिन यहाँ पे हमारे फोन में नहीं है। iCloud की सेटिंग सेक्शन के अंदर आपको नया एनिमेशन देखने मिल रहा है, हिडन एप्स के लिए न्यू लुक देखने मिल रहा है, कार प्ले के नए वॉलपेपर है, म्यूजिक प्लेयर का न्यू डिजाइन है कार प्ले के अंदर, अलार्म और स्टॉप वॉच के लिए नए आइकन्स है कंट्रोल सेंटर में। और कंट्रोल सेंटर से एप्पल ने जो म्यूजिक का आइकन रिमूव किया था वो अब यहाँ पे है कि नहीं वो भी चेक कर लेते, तो अभी भी वो यहाँ पे मौजूद नहीं है और लॉक स्क्रीन पे भी अभी आप उसको सेट नहीं कर पाएंगे, मे बी नेक्स्ट बेटा में वो आ जाएगा। और इसी के साथ आप एक ही रो में मैसेजेस के अंदर स्टिकर्स ऐड कर पाएंगे, तो वो इसमें भी है। अब यहाँ पे बग फिक्सेस या Bugs क्या है वो दोनों चीज आपको बता देता हूँ। फोन से ली गई फोटो को अगर आप जूम करते तो यहाँ पे वो पिक्सलेट नहीं होगी और काफी ज्यादा जो है आप जूम कर पाएंगे। अब ये एक प्रॉब्लम था पहले, यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कितना ज्यादा जूम किया लेकिन फिर भी यहाँ पे सारी चीजें एकदम क्लियर नजर आ रही है। तो इस तरीके से आप जो है अब यहाँ पे अपने आईफोन के अंदर प्रॉपर्ली जूम कर सकते हैं जो फोटोज को अपने आईफोन से लिया है उनपे। स्क्रीन टाइम का बग मैंने आपको बताया था वो सॉल्व हो चुका है, तो यहाँ पे एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। स्क्रीन टाइम का इशू जो है काफी टाइम से था, तो यहाँ पे स्क्रीन टाइम का जो बग है वो इस वाले अपडेट में भी सॉल्व है, इसमें आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन ऑडियो म्यूट होने वाला प्रॉब्लम इस वाले अपडेट में भी है, देख सकते हैं आप। अब ये मेरे पर्टिकुलर एक फोन के अंदर है, आपके फोन में भी है, ये आप कमेंट करके मुझे बताना। बाकी 14 प्रो मैक्स पे भी मैं एक बार आपके सामने ट्राई कर लेता हूँ। देखिए इस वाले के अंदर ये वाला प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉपरली यहाँ पे सब चीज काम करे। तो ये बहुत इरिटेटिंग हो जाता है Instagram में और बहुत जगह पे जो है मैं रील देखता हूँ या कुछ करता हूँ, वीडियो देखता हूँ तो ये अटक जाता है। यूट्यूब में नहीं हो रही प्रॉब्लम, खासकर Instagram में हो रही है। उसके बाद मुझे जो है नेक्स्ट रील पे स्किप करना पड़ता है, फिर वॉल्यूम को थोड़ा टॉगल करना पड़ता है, फिर आता हूँ ये ऑन हो जाता है, या फिर मुझे कॉल करके किसी को स्पीकर पे डाल के बात करनी पड़ती है या जस्ट रिंग होने देना पड़ता है, उसके बाद ये चालू होता है। तो ये प्रॉब्लम अभी भी मेरे फोन में है। डार्क मोड में विजेट जो है वो डार्क मोड में जाता है नहीं जाता, ये थोड़ा सा एक कंफ्यूजन है लोगों को, थोड़ा सा जो है इसके अंदर बगी बिहेवियर है, तो वो भी एक चेक कर लेते हैं हम। तो यहाँ पे हम ऑटोमेटिक रखते हैं, डार्क में जाते हैं, लाइट में जाते हैं। देखिए ये वाला जो वेदर विजेट है ये चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन टिंटेड में जा रहा हूँ तो फिर ये डार्क मोड पे जा रहा है। तो इस तरीके से डार्क मोड में जाना चाहिए, बट यहाँ पे ये प्रॉपर्ली जा नहीं रहा। तो अभी प्रॉपर्ली फंक्शन नहीं कर रहा, लेकिन आगे जाके ये प्रॉपर्ली काम करेगा in future updates. Release notes में यहाँ पे ज्यादा कुछ है नहीं डिस्कस करने के लिए, जितने Bugs थे वो अभी भी एग्जिस्ट करते हैं और जो सॉल्व हुए थे वो अभी भी सॉल्व किए गए हैं। तो ये बहुत मेजर अपडेट नहीं है, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स थे ऐसे यहाँ पे एप्पल को फिक्स करना था और उसमें तो एक प्रॉब्लम मुझे लगता है Battery life का था, जो कि बहुत बुरी है iOS 18 beta 4 के अंदर। अभी मैं आपको Battery life के ऊपर ही लेके चलता हूँ, Battery की बात कर लेते हैं। iOS 18 beta 4 का जो Re-Release है उसकी Battery life तो नहीं, लेकिन बेटा 4 का जो फर्स्ट वर्जन था उसकी Battery life मैं आपको जरूर बता सकता हूँ, क्योंकि मैं टेस्ट ही कर रहा था उसकी Battery life कि कितनी निकल के मिलती है हमको। लेकिन बेटा 4 का Re-Release हो गया, तो यहाँ पे मैं उसका रिव्यू वीडियो तो नहीं डालूंगा, इसका रिव्यू वीडियो डालूंगा। लेकिन iOS 18 का बेटा 4 इसकी Battery life कितनी आपको मिलती है बताता हूँ। तो यहाँ पे देखिए लास्ट चार्ज टू 59% दिखा रहा है ये फ्राइडे को, लेकिन ये एक्चुअल में हमने एक माइक कनेक्ट किया था जिसकी वजह से यहाँ पे ये चार्ज दिखा रहा है। एक्चुअल में इसको कोई चार्ज मिला नहीं है उस टाइम पे। और यहाँ पे लास्ट 10 डेज में मैं चले जाता हूँ, फ्राइडे की नाइट को, आज सैटरडे मैं वीडियो बना रहा हूँ, फ्राइडे की नाइट को जब 12 बजते हैं उस टाइम पे मैंने इसको चार्जिंग पे से हटा दिया था 100% करके। तो फ्राइडे को देखिए सिर्फ 2 आवर्स 2 मिनट्स का स्क्रीन ऑन टाइम मैं इससे निकाला था, और सैटरडे को मैंने सिर्फ 56 मिनट्स का। तो इतनी खराब Battery life जो है यहाँ पे iOS 18 के बेटा 4 ने मेरे iPhone 15 Pro Max पे दी है। कितनी होती है ये? अराउंड 3 आवर्स का आप सोचिए, 6 घंटे मिल रही थी कम होकर, वो भी पहले 7 घंटे मिला करती थी, लेकिन अभी जो है सिर्फ और सिर्फ 3 घंटे की Battery life हमारा iPhone निकाल के दे रहा है, जो कि बहुत ही ज्यादा सैड है। तो यहाँ पे बहुत ही कम Battery life iOS 18 beta 4 के फर्स्ट वर्जन मिल रही थी। अभी ये Re-Release हुआ है, इसमें क्या मिलती है कुछ दिनों के बाद मैं आपको रिव्यू करके बताता हूँ इसका। अभी Battery हेल्थ भी हम चेकआउट कर लेते हैं। iOS 18 beta 4 Re-Release में कुछ ड्रॉप हुई है या नहीं हुई है, हो सकता है हुई हो, तो वो भी हम चेक कर लेते हैं। Battery में चलते हैं, Battery हेल्थ में जाते हैं और यहाँ पे देखिए 92 पे ही है, तो ये 92 पे ही थी और काफी टाइम से अब ये स्टेबल चल रही है क्योंकि ओवरहीट नहीं हो रहा फोन। लेकिन इतनी खराब Battery life जो है मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था iOS 18 beta 4 से। I just hope के Re-Release की वजह से जो है यहाँ पे Battery life फिक्स हो जाए, वरना 3 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम वो भी iPhone 15 Pro Max जैसे फोन के लिए ये बहुत ही ज्यादा बुरा है। network performance की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे network performance में कोई चेंज आपको वैसे नजर नहीं आएगा और मुझे ऐसा कोई खास प्रॉब्लम भी नहीं आ रहा है network performance में। मैं काफी सेटिस्फाइड हूँ इससे, कोई दिक्कत जो है यहाँ पे नहीं आ रही। मोडेम फर्मवेयर भी सेम है, तो हो सकता है कि अभी आपको इसमें कोई बदलाव इसमें नजर नहीं आए और सारी चीजें प्रॉपर्ली काम करें, क्योंकि लास्ट वाले जो अपडेट है उसमें ही एप्पल ने जो ब्लूटूथ डिवाइसेस कनेक्टिविटी है वो सारी चीजों को फिक्स किया था, तो अभी तो सारी चीजें प्रॉपर्ली काम कर रही है। रही बात storage की, तो storage के बारे में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि यहाँ पे जो storage है वो मेरा एक जीबी से बढ़ गया है, तो इसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। इनफैक्ट अच्छी चीज है, अगर storage बढ़ता है तो, घटता है तो थोड़ा सा टेंशन होता है, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं घटे तब भी कोई यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं है। सिस्टम डेटा देखिए एकदम स्टेबल है, यहाँ पे 1.07 जीबी ही मेरे फोन में रहता है, हालांकि फ्लक्चुएटिंग होता है लेकिन इस वाले फोन में स्टेबल ही रहता है, पता नहीं क्यों, बट इससे मुझे कोई शिकायत नहीं है, जितना कम हो सके उतना कम रहे तो अच्छी बात है। ओवरऑल जनरल performance में कोई दिक्कत मुझे आ नहीं रही है, तो मैं उसके बारे में कोई स्पेसिफिक चीज आपको बताना नहीं चाहता यहाँ पे कि इसमें प्रॉब्लम आ रही है, ऐप क्रैशिंग हो रही है, ये वो, बस ये सब चीजें हैं, जैसे ये वॉल्यूम का अटक जाना, ये सारी चीजें हैं। अदरवाइज ओवरऑल जो performance है वो डिसेंट ही है। सीपीयू का बेंचमार्क देखते हैं, सीपीयू हिस्ट्री में चलते हैं। पिछला स्कोर जो था iOS 18 beta 4 पे वो था 28256905 और आज है टू और सिक्स सेवन सिक्स फाइव। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि एप्पल फिर मल्टी कोर स्कोर जो है सीपीयू का कम कर रहा है ताकि Battery life में इंप्रूवमेंट आ सके, क्योंकि Battery life बहुत खराब है दोस्तों। सिर्फ तीन घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम, सोचिए इतना खराब Battery life कभी मैंने एक्सपीरियंस नहीं किया अपने iPhone 15 प्रो मैक्स पे, जो iOS 18 beta 4 में देखने मिला। अब Re-Release में कैसा होता है ये अब अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे जीपीयू का स्कोर देख लेते हैं। जीपीयू हिस्ट्री में चलते हैं, 27,868 था और अभी है 27,695, तो कम नहीं हुआ है, थोड़ा सा कम हुआ है बोल सकते हैं, 150 पॉइंट्स, लेकिन ओवरऑल ठीक है, डिसेंट है। बट यहाँ पे जो चीज कंसर्निंग है वो सीपीयू का स्कोर है। अब सीपीयू का स्कोर कम करके क्या Battery एप्पल सुधार सकता है नहीं सुधार सकता है, आगे देखने वाली बात है। बाकी यहाँ पे आप देखेंगे 7400 तक भी जो है ये स्कोर जा चुका है और ये वर्जन था 17.4। तो iOS 17 पे अगर आप हो तो ज्यादा स्टेबल है, Battery life अच्छी मिलेगी, परफॉर्मेंस भी। iOS 18 पे बहुत सारे चेंजेस आने वाले हैं। अब एप्पल इंटेलिजेंस आने के बाद क्या होता है, कितनी और Battery life गिरती है, ये तो देखने वाली बात होगी। क्या क्या एक्सपेक्टेड updates है आने वाले वीक में वो भी आपको बता देता हूं। अगली वीक में जुलाई का जो लास्ट वीक रहने वाला है उसके अंदर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो iOS 18 का डेवलपर बेटा 2, जो कि यही सेम वर्जन रहेगा। साथ ही iOS 17.6 का पब्लिक स्टेबल वर्जन, जिन लोगों को 7.5.1 से प्रॉब्लम थी उनके लिए ये जो है अच्छी न्यूज रहेगी। बाकी अगस्त के सेकंड वीक में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि iOS 18 का बेटा 5 आए, अगर तब नहीं आता तो फिर आपको ये चीज जो है अराउंड ट्वेल्थ थर्टीन को देखने मिल जाएगी। iOS 18 beta 4 का Re-Release, क्या ये आपको update करना चाहिए? अगर आप बेटा 4 पे हो और Re-Release आपने अभी तक इंस्टॉल नहीं किया है तो डेफिनेटली आपको Re-Release इंस्टॉल करना चाहिए, क्योंकि इतनी खराब Battery life के साथ शायद आप भी परेशान रहेंगे। इसके अलावा कोई ऐसा यहाँ पे खास रीजन तो नहीं है, बट अगर आप बेटा वर्जन पे ऑलरेडी आ चुके हो तो Re-Release को इंस्टॉल करना जो है ये समझदारी वाली बात ही रहेगी। बाकी आप अभी iOS 17 पे हो तो 17 पे रहिए, 7.6 देखिए कैसा लगता है आपको, उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हैं। एआई फीचर्स अभी तक आए नहीं है, कॉल रिकॉर्डिंग अभी तक आई नहीं है, जब आएगी उसके बाद एक मेजर रीजन मिल सकता है आपको update करने का। यही थी कहानी दोस्तों iOS 18 के बेटा 4 की। उम्मीद है दोस्तों आपका वीडियो पसंद आएगा, पसंद वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.